भाई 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 आ गया है विकेंट और विकेंट पे क्या है कुछ खास जरूर है हमारी तयारी पूरी है क्यूं कर पाए है यह तयारी आपकी मदद से क्योंकि हमने जो है एक वीडियो मनाया था इवो फॉक्स एलीट एक्स पीसी नाम से गेम कंट्रोलर का वीडियो था आप पर आपको link देखने को मिल जागा वीडियो के नीचे भी description में भी आपको link देखने को मिल जागा जाद देना करते हैं चली जानते हैं Cosbyte Aries की बात टेक बॉक्स हिंदी के साथ तो चली दोस्तों सबसे पहले packaging से शुरू करते हैं मेरा जो review शुरू होता है Obviously हमेशा presentation से होता है क्योंकि एक मोटा पैसे जब आप खर्चा करते हो तो एक unboxing का experience भी बहुत ज़रूरी हो जाता है सामने जो है product का graphical depiction पीछे जो है product के highlighted feature through callout देखने को मिल जाता है और overall जो ये packaging है black and yellow में काफी premium लगता है considering at what price point this product is coming for खुलते है box packaging को तो सबसे पहले जो है जो सबसे ज़्यादा expected था वो है the gamepad itself क्या premium है क्या look है आप देखो जेट black color में कॉसी बाइट वाले जो design करते हैं ये बहुत ही खूबसूरत लगता है बहुत ही सही design होता है और हाथ के उपर क्या rigid feel हो रहा है इस पे आते है थोड़ी देर में पहले देखते हैं और क्या-क्या मिल रहा है box के अंदर सबसे पहली चीज हमें देखने को मिल रहा है एक 2.4 GHz का dongle अब इसका dongle का size देख की बता सकते हो कि क्या बहतरीन qualities की होने वाली है पीछे Aries और सामने कसी भी का logo रखते हैं इसे भी side and now जितने भी connectivity के options है वो सारी यहां पर आपको और देखने को मिल रहा है सबसे पहले जो देखने को मिल रहा है वो है आपका type A male to type A female port वाला एक cable देखने को मिल रहा है यह कब काम आएगा यह तब काम आएगा जब आपका battery gameplay के बीच में अचानक से रूप जाता है इससे directly आ काफी बड़े-बड़े pictorial depiction के साथ आता है यहां पर काफी सारे feature जो है इस gamepad के अंदर देखने को मिलता है इसलिए जरूरी है कि आप इसको समाल के रहो रखते है इसको side में यहां पर यह जो overall जो aesthetic है इसका देखके आपका दिल को सो जाएगा सबसे पहले देखिए इसके buttons क क्या खूबसूरत button है यह एक glass जैसे आपको button दिखने को भी लेगा concave shape में है और हर एक जो alphabet है वो उभर के सामने आ रहा है यह आपका home button हो गया यह analog वाले joysticks हो गया यह d-pad हो गया यह action pad हो गया और यहां पर trigger देखिए आप क्या कमाल के triggers हैं और साथ ही आपको यहां पर button भ यहां पर auto अच्छा आप में से बहुत सारे लोग यह भी जानना चारे होंगे कि क्या यह जो इतने सारे lighting है इसको बंद भी किया जा सकता कि नहीं तो दोस्तों बिल्कुल बंद कर सकते हैं back plus अब अगर यह दबाते हो तो यह जो वी lighting है यह बंद हो जाएगा back plus X दबाते हो तो यहां पर आपकी जो action बटन के उपर जितने भी lighting है वो बंद हो जाती है लेकिन कौन बंद करना चाहेगा I seriously doubt यह इतना खूबसूरत लगता है अलागि हाँ रात वगरा में gaming वगरा कर रहे हो तो हो सकता है कि आपको यहां पर थोड़ा सा तकलिफ हो तो आप यहां पर ब क्रिमियम भी है और बहुत सुंदर भी है तो इसके अच्छा-चे शॉट के साथ आपको पूरा जो है रिव्यू कंप्लीट कराता हूं तॉप शॉट के बाद चलो बात करते हैं अब बात करूंगा इसके ओवराल डिजाइन बिल्ड क्वालिटी और सबसे इंपोर्टन लिए यहां पर रबर ग्रिपींग पर काफी ज्यादा ध्यान दिया गया होगा तभी यह जो प्रैक्तिकल भी है और देखने में इतना सुनदर दिखता है एक वर यहां पर प्रीगर को कैसे हैं बहुत बढ़िया ट्रिए कि साथ अगेन रॉक सॉलीड देखने को मिल रहा है है और क्या प्रेशर सेंसेटिब भी मिल रहा है अब बताता हूं आपको इस डिवाइस के मक्खन मक्खन जितने भी फीचर्स है उसकी तो सबसे पहले बात करते हैं जो वरकिंग डिस्टेंस है भाई सब हिंडोर का गेम आउटडोर पे खेल लोगे आठ मीटर का जो है आपको डिस्टेंस देखने को मिल जागा 2.4 गिगाहट्स पर कनेक्ट होने वाला यह वाला जो डॉंगल है काफी स्ट्रॉंग सिगनल देता है और लिटेंसी भी इसलिए आपको मिनिमल मिलने वाला है मतलब नेगलीजिबल है आपको से बड़िया से बड़िया जो है हैप्टिक फीडबैक भी देखने को मिल रहा है जो वाइब्रेशन के लेवल है बहुत ही प्रीमियम जितने भी गेमपैड होते है वैसा ही लेवल का मिल रहा है इनफेक्ट जो मैंने एलिट एक्स पीसी का जो वीडियो किया था यह आपको लि मिलती लेकिन ओवराल गेम में चाहिए वो बॉंब ब्लास्ट हो रहा हो या आपकी गाड़ी उबर खाबर रास्ते से जा रही हो हरेका फीडबैक बहुत बढ़िया मिल रहा है और इमर्सीव एक एक्स्पीरियंस मिलने वाला है यूजर को आपको लएगा आप गेम के अंद पढ़ रहा है तो यहां पर सिंप्ली इस बटन को एसाइन कर दो और यह आटोमेटेट तरीके से आपको कोई भी बटन प्रेस करने की ज़रूत नहीं है यह वो जो टास्क है कंटिनुएसली रिगोरसली आपके लिए करता चला जाएगा राद भर की गेमिंग का एक्स्पीर करके तभी बता रहा हूं और साती क्या जितने बंदे प्लेस्टेशन से आ रहे हो और इस गेमपैट को ले रहे हो उनको दिक्कत नहों तो इसलिए यहां पर जो है स्वैपिंग फीचर दिया गया स्वैप किसमें किसमें करोगे लिफ्ट जॉयस्टिक और डीपैड में तो आपका जो है पूरा जो प्लेस्टेशन का जो आपका एक्सपीडियन्स है वहीं यहां पर ले पाओगे अच्छा बात करते हैं इस एरीज का एक और बड़े युएस्पी की यहां पर आपको बैटरी बैकप बहुत सही देखने को मिलेगा क्योंकि 700 mh का बैटरी बैकप यह दूर रखो नॉर्मल वाले चार्जर से चार्ज करोगे तो सही चलेगी फास्ट चार्जर से करोगे तो बैटरी की खराब हो जाएगी लो भाई मैंने हटा दिया है अपने डाइरी को पॉइंट सारे मैंने कवर कर दिये हैं अब बात होगी सीधी कि क्या ये गेमपेड वैल मिलेगा उवराल जो प्राइस है 1400 से 2000 के बीच में रहने वाला है अब इस प्राइस रेंज में बहुत मारा मारी है बहुत सारी कंपनी अच्छे गेमपेड ला रही है हमने इससे पहले जो है इवो फॉक्स का भी वीडियो किया था अगर आप उससे कंपेरिजन देखना चात इतना बढ़िया जो है आपको ओवराल जो एर्गोनॉमिक्स मिल रहा है हाथ के उपर जो फील मिल रहा है वो बहुत ही कम देखने को मिलेगा और अगें यह आ रहा है एक रिनाउन ब्रैंड की तरफ से खौसी बाइट की तरफ से आ रहा है तो यहां पर आपके सारी शंकाओ का निवारन हो जाना चाहिए आप इसको खरीदो के कहां से इसको खरीदने के लिए दो तरह के लिंक आप देखने को मिल जाएगा एक आ रही पार पर कर लिया मुझे मेरे